नमस्कार दोस्तों, हमारे khatti meethi recipe channel में आपका स्वागत है। आज मैं बनाने जा रही हूँ एक खास रेसिपी। इस रेसिपी का नाम है khowa ka paratha. कोई लोग khowa बोलते हैं और कोई लोग mawa बोलते हैं, तो आप जो भी समझ लीजिए, mawa के पराठा या khowa के पराठा दोनों एक ही है। ये बहुत स्वादिष्ट लगता है खाने में। तो चलिए देख लेते हैं khowa के पराठा बनाने के लिए मुझे किन किन चीज़ों की आवश्यकता पड़ेगी। आप यहाँ देख सकते हैं 200 ग्राम khowa है यानी mawa, यहाँ पे भूरा है। मैं चीनी को मिक्सर जार में डाल के थोड़ा सा चला दी हूँ, तो ये देखिए भूरा जैसा बन गया है। और यहाँ पे एक कटोरी आटा है और यहाँ देखिए सूखा गरी है, मैं इसको कद्दूकस कर ली हूँ। इसको डालने से बहुत टेस्टी लगेगा khowa ka paratha. और यहाँ पे देखिए देसी घी है, मैं देसी घी लगा के पराठा बनाऊंगी और टेस्टी लगेगा। 2 इलायची को मैं कूट के अच्छी तरीके से एक प्लेट में रख ली हूँ, मैं इसको डालूंगी khowa में। यहाँ पे एक कटोरी पानी है। तो देखिए सबसे पहले मैं आटा गूंथूंगी, क्योंकि आटा गूंथ के मैं रख दूंगी सेट होने के लिए। तब उसके बाद मैं khowa में सारा सामग्री मिलाऊंगी और गैस पे तवा गरम करूंगी। चलिए मैं सबसे पहले आटा गूंथ लेती हूँ। जैसे मैं रोटी बनाती हूँ उसी तरीके से मुझे आटा को गूंथना है, उतना ही सॉफ्ट। तो देखिए मैं यहाँ पे थोड़ा थोड़ा पानी डाल के गूंथूंगी कि ज़्यादा मेरा आटा गीला ना हो जाए। देखिए बहुत अच्छे से आटा गुथाया है। थोड़ा से पानी हाथ में लगाकर और गूंथना है आटा को, और मुझे अब ज़्यादा पानी इसमें नहीं डालना है। आटा बहुत अच्छे से गुथा गया है। अब मैं आटा को सेट होने के लिए 10 मिनट के लिए ढक के रख देती हूँ। अब तब तक मैं khowa में सारी सामग्री मिला के तैयार कर लेती हूँ। पहले मैं मिलाऊंगी गरी। तो गरी को मैं पहले से ही कद्दूकस करके रख ली थी। इलायची पाउडर, चीनी का भूरा। आपसे मैं बता दूं, आप खड़े चीनी नहीं इसमें मिलाएं। जब मैं आटा में भरती हूँ तो बेलते समय कुरकुरे होता है तो फट जाता है, इसलिए मुझे जब भी khowa का paratha बनाना हो तो चीनी को इसी तरह से भूरा बना ले। चीनी आप अपने स्वाद के अनुसार डालें। अब मैं इसको हाथ से अच्छे तरीके से मिक्स कर लूंगी। अगर आप किसी भी फेस्टिवल पे आपको लगता है गुजिया बनाना आसान नहीं है, नहीं हम बना पाएंगे अकेले, तो आप इसी तरीके से khowa का paratha बनाइए, बहुत अच्छा लगेगा।
तो देखिए पूरी तरह से एक khowa तैयार हो गया है आटे में भरने के लिए। मैं गैस को ऑन करके तवा गरम कर लेती हूँ। तो देखिए 10 मिनट हो गया है, आटा अच्छे से सेट हो गया है। मैं यहाँ पे सूखा आटा ली हूँ लगाने के लिए, चकले में चिपके ना। सबसे पहले मैं छोटे छोटे लोई लूँगी। देखिए आपको जितना बड़ा साइज रखना है उतना बड़ा साइज आप रखिए। मैं इतने बड़े साइज ली हूँ। इस तरीके से हथेलियों के सहारे से गोल बनाना है, फिर अंगुलियों से इसे दबा करके चिपटा कर देना है। फिर इसमें मैं थोड़ा आटा लगाऊंगी, फिर अंगूठे के सहारे से मैं इसको गहरा करूंगी khowa भरने के लिए। देखिए ऐसे गहरा करके अब मैं इसमें mawa भरूंगी। इतना ही भरिए जितना इसमें आ सके, फटे ना। देखिए इस तरीके से गोला करके मैं इसमें अच्छे से भर दूंगी। एक बात मैं और आपको बता दूं, चीनी khowa में पहले नहीं मिलाएं, जब आपको बनाना है तभी मिलाएं, नहीं तो पसीज के गीला हो जाएगा। अब देखिए मैं तवा पे डालूंगी। अब हल्का से सीख जाएगा तो मैं इसको पलटूंगी। देखिए आधा मिनट हो गया है, मैं इसको पलट के एक बार चेक कर लेती हूँ। देखिए बहुत अच्छा कलर आया है इस तरफ का। और 1 मिनट बाद मैं फिर से एक बार चेक करूंगी कि नीचे का जो है वो ब्राउन हुआ कि नहीं। देखिए ये जब ब्राउन हो जाएगा तब मैं इसमें देसी घी लगाऊंगी। आप चाहें तो रिफाइंड तेल से भी बना सकती हैं, लेकिन khowa के पराठा है, अगर देसी घी आप लगा देती हैं और टेस्टी लगने लगेगा। जब तक ये सीख रहा है तब तक मैं दूसरा लोई काट के तैयार कर लेती हूँ। तो चलिए 1 मिनट हो गया है, मैं चेक कर लेती हूँ ब्राउन हुआ कि नहीं। देखिए बहुत अच्छे से कलर आ गया है इसका, चेंज हो गया है। अब मैं इसमें घी लगाऊंगी। दूसरे साइड भी मैं पलट के घी लगा लेती हूँ। देखिए बहुत अच्छे से फूल के तैयार हुआ है khowa के पराठा। अब मैं इसको एक प्लेट में निकाल लेती हूँ। देखिए कितना सुंदर बना है khowa के पराठा। इसी प्रकार से मैं और बाकी के बचे हुए khowa के पराठा बना के तैयार कर लेती हूँ, फिर आपको दिखाती हूँ।
देखिए सारा पराठा बन के तैयार हो गया है। आप देख सकते हैं तावा पे कितना सुंदर से फूला है। तो अब मैं इसको भी निकाल लेती हूँ प्लेट पे। आप यहाँ देख सकती हैं khowa के पराठा बनके पूरी तरह से रेडी है। प्लेट में सिर्फ खाने के लिए बाकी है। तो आप इसी तरीके से झटपट अपने किचन में khowa के पराठा बनाएं। ये खाने में बहुत स्वादिष्ट लगता है और देखने में भी बहुत अच्छा लग रहा है। अगर आप अकेली हैं, किसी भी फेस्टिवल पे आप गुजिया नहीं बना सकती हैं, तो आप इसी तरीके से khowa के पराठा बना करके उनको खिला सकती हैं। अगर आपको हमारा video अच्छा लगे तो लाइक करें, हमारे चैनल पर पहली बार आए हैं तो सब्सक्राइब करें और बगल में बेल आइकन प्रेस करना बिल्कुल ना भूलें और अपने दोस्तों के साथ शेयर जरूर करें। मैं अगले video में मिलूंगी एक नई रेसिपी के साथ। तब तक के लिए thank you दोस्तों।